हेलो विडियो को देखिए मैं आपके साथ आचुका हूँ विद दे कंपर्जन ओफ द एमजी हेक्टर एंड द कियर सेल टॉस तो अगर आप लोग कंफ्यूज जाए यह आपका बजेट टाइट है और आप अपनेरे बेस्ट कार चुननना चाहते है तो पूरी वीडियो को दे इस प्रेट है मैंने आपको कही बार कंपारिशन से बताया हूँ है अभी टाटा हैयर के साथ इसको कंपार कर चुका और यह कंपस के साथ और आप वीडियो को देखना चाहते हैं तो मैंने आई पर टर अभी उपर दिया हुआ है अभी जाईए क्लिक किजे और वह वीडियो देखिया मैंने एमजी हेक्टर कैसी देखते हैं में की लुक्स है अब यह इसको 360 वीव में देख रहे होंगे जैसे कि एमजी हेक्टर को तो बहुत ही स्ट्राइकिंग का रहा है और तो इसे भी आप इसको कंपेर कर लो किसी भी एंगल से दूसरी सेग्मेट में आने वाली गाडियों से यह सब यह में को बहुत बेटर लगी है इवन आपको 17 इंचिस के वस्ट एलोइस मिल जाते हैं बागी अग इसके कंपेरिशन में सेल टॉस की वह भी पर्फेक्शन के साथ किया ने भी डिजैन कia हुए किया कि जो फरेंट और रहर है वो बहुत बढ़ी आगा गया और बाकि मैंने आपको किया किया सेल्टॉस के बार हमें आपनी एक और वीडिए एक और में में दूद किया था जह मैं आपको बता था इसमें आपको हाट बिल्ड टेल लांप का ऑप्शन मिल जाता है और में वो भी आप जाके वीडियोस देख सकते हैं तो फ़या के लिए बात आती है अब सेल्टॉस के अब भी वापस आ जाते हैं तो जब तक सेल्टॉस की बात कर लें तो सेल्टॉस बहुत स्टनिंग है और देखने में अगर कोई लुक्स में गाड़ी चुली हो तो अब बात आती है फिर इंटिरियर की तो आपको किया सेल्टॉस के जो सबसे टॉप एंड मॉडल है उसमें तो आपको बेश देखने को मिल जाता है बट हाम वो आपके वेरेंट पे भी डिपेंड करता है कि आपको कौन से कलर ऑप्शन यो आपको से रहां ब्लाक कलर का ओप्शन देती है फुल ब्लाक अंटियर जो आपको देखने को मिलता है बट किया सल्टॉस का इंटियर रेंट वो काफी प्रेमियम फील होता है एंड यवन ब्लास्टे क्वालिटी में जो लेधर रैप किया हुए वह बहुत प्रेमियम फ को आप परसनली बैठ के अगर इंटीर के मामले में बात कर लें बट हम अगर सबसे अगर टॉप में वारेंट अगर कंसेडर कर रहे तो बात करें फिर अगर कंफर्ट अगर कंवीनैंस के अपको जो एमजी हेक्टर में चीज देखने को मिलते है ने कंफ़र्ट अगर कंवीनैंस के तो सबसे पहले आती है आपके को द्रेवर साइड एलेक्टिक शीट आपको 360 कामेरा तो वैसे मेली जाता है दोनों घाडियों में आपको Panorobic Sunroof मिल जाती है, जो आपको Kia Seltos नहीं देती है, बढ़ आपको एक छोटी सी Electric Sunroof मिल जाती है, फिर आपको साथ में मिलते ही है, Electric Tailgate का Option मिल जाती है, कि आप एलेक्टरिक लिए अपने Tailgate को Close कर सकते हैं, without any hesitation, but Kia Seltos के साथ जो आपको advantage हो जाता है, वो आपको ventilated cheats आपको उसमें देखने को मिल जाती है, आपको smart air purifier देखने को उसमें मिल जाता है, और कुछ और भी जैसे equipment है, वो आपको Kia Seltos में देखने को मिल जाता है, एक और चीज जो मैं अगर मिस ना करो तो आपको wireless charging का भी आपको option मिल जाता है, और बाकि आती है audio system की बात, तो Kia Seltos बहुत offer करते हैं, जबकि MG Hector में आपको infinity देखने को मिलता है, तो यह कुछ differences होगा है, इनके comfort and convenience में, पर फिर आती है safety की बात, तो standard safety में जो आपको offer मिलती है, MG Hector में, वो है electronic stability program, traction control system, और आपको hill launch control, और बाकि आ साथ में dual airbags, ABS with EBD, आपको सारे variants पर standard देखने को मिल जाता है, बाकि अगर बात कर रहे हैं, अगर top end variant की सबसे है, तो आपको 360 camera और आपको six airbags देखने को मिल जाते है, बट जो Kia Seltos में आपको safety मिलती है, उसमें आपको dual airbags और ABS with EBD की safety आपको standard मिलती है, तो MG Hector ने सबसे प operator के according, इसने 5 star score कर रहे थे हैं, अपनी safety के according, जबसे इसकी build quality बहुत अच्छी है, and even दरवाजा में इसका खोलता हूँ, तो बहुत भारी बढ़कम feel होता है, इवर मेरे को, in comparison to the Kia Seltos, पर Kia Seltos है, उसकी एक बार अभी test हुआ था हम, जो कि उसका Australian variant था, जिसमें उसने 5 star score कर सकती है, तो यह कुछ मेरे से अपने Indian Seltos की बात कर लें, तो इसमें शायद मेरे काद से 4 star score कर सकती है, मेरे according, अगर यह Indian Seltos की बात कर ले था हूँ, तो यह कुछ मेरे से और safety में अगर preference देने हैं, तो मेरे काद से एक बार MG Hector consider कर लेनी चाहिए, and comfort and convenience की बात कर लें, और बाकि आपको क्या-का मैलेजेस क्लेम करते हैं, अब हमारे comparison में हैं, इंजन इन दोनों के, तो आपको जो options मिल जाते हैं, इंजन में देने को, MG Hector में आपको देखते हैं, इक 1.5 लीटर का petrol, क्योंकि आपको hybrid के साथ भी मिलेगा, और बाकि आपको साथ में एक तरफ मिल क्योंकि क्या-का मैलेज आपको 1.5 लीटर के साथ, जैब कि MG Hector में आपको आपको चैर में चलाना में लगेगे, तो यहां पर एक advantage हो जाते हैं, आपको और highway भी अच्छा advantage होगा, अगर 1.5 लीटर का petrol का चाहते हैं, तो फ्रिया के लिगा, अगर 1.5 लीटर के petrol के साथ, घर 1.5 लीटर के petrol को कंबल करें, किया-सल्टास के, तो किया-सल्टास को rate करता है, 138 BHP की horsepower और 242 Nm का torque, पर आपको अगर mileage figures की बात कर लें, तो MG Hector का 14-16 के बीच में देगा, जबकि किया-सल्टास का आपको 16 तक देदेगा, 16-17 अगर दोनों petrol की बात कर लें तो, वैसे तो 16-18 15 भी दे सकता है, डिपेंड करता है कि driving पर फिर के आपको transmission options मिल जाते हैं, MG Hector आपको 6-speed DCT दे रही है, petrol के साथ, अगर आप naturally aspirated लेते हैं, बिना hybrid के, बट लेकिन अगर किया-सल्टास के बात कर लें, तो आपको उसमें 7-speed DCT मिलता है 1.4 के साथ, और आपको CVT मिल जाते है 1.5 के साथ, पर लेकर अगर आती है अब डीजल एंजन की बाद, डीजल एंजन में को भी automatic देर को ने मिलता है, MG Hector में, जाकि को किया-सल्टास में talk converter देरने को मिलता है, पर लेकर अगर power figure की बात कर लें, तो MG Hector के जरेट करता है 170 bhp की power और 350 nm का torque, अचलिए 169.9 bhp की power, अगर किया-सल्टास की बात कर लें, वो जरेट करता है 115 bhp की power और 250 nm का torque, और अगर मिलेज की बात कर लें, तो किया-सल्टास को 20 तक देगा, जो कि MG Hector का आपको 17-18 देदेगा, अगर डीजल में बात कर लें, तो तो फिलाल के लिए एंजन और ट्राश्मेशन के अगर बा से performance के मामले में, आपके लिए किया-सल्टास एक बहुत अच्छा option है, पर अगर किया-सल्टास है, जो cabin space में बरोसर रुखते हैं, बड़ी sunroof, उनके लिए MG Hector है बहुत अच्छा package है, और अब शेर में भी इसको बहुत अच्छा से चला सकते हैं, बड़ लें किया-सल्ट होगे एक final verdict, बट हम फिल भी अगर और कि कुछ भी confusion से हम इनको वीडियो में पूछ सकते हैं, comment section में